मेरे साथ कुछ लोग हैं जो आफिस में काम करते हैं, लंच का टाइम हुआ है, लंच पे टाइम पर ये पार्क में आए है, और इंपोर्टेंट पॉइंट यह है कि क्योंकि सुबर से बैठे हुए आफिस में और स्ट्रेस रेवल भी बढ़ रहा था था कि और अब जब ये अ सब को बता रहे हैं कि आप बॉकिंग करिए, जोगिं करिए, रनिंग करिए, हैल्प और सुट्रेस में डेट्री हैं, देखो अगर हमारे एंपलाई जो इतना हाडवर करते हैं, जो के कारण सारी कंपनी की सक्सेस होती है, वो इनके कारण ही होती है, अगर ये बीमार हो जाए कि जब कभी भी मुका मिलता है, लंस्टाइम के बाद, या कभी सुबह, कभी भी और संडे के दिन, ये बॉकिंग करें, जोगिंग करें और रनिंग करें, ताकि ये फिट रहें, हल्दी रहें, और अपनी कंपनी के लिए बैटर से बैटर काम करने में काम जाब हो, औ तो इस मिशन के साथ हम ये कहते हैं कि आने वाले समय पर हम चाहते हैं कि हमारे एंप्लाइज करने के बाद कुर्श एक्सराइज वाकिन और जोपी देने बोला सही है ये गलत है तो फिर मैं मुझे बड़ी खुशी है आप अपना नाम पताइए अनुछ अच्छा हुआ कि हमारे जिंद के इस अच्छी है विद्ध को डपके तरेंगे तो हमारी लाइस भी बैट बहुत रहे ये तो हम कहते हैं हस्ते रही है खेंते रही है फिट रही है और आपने ड्रीम को सोदिये मात भार नहीं माननी कॉंटिनिव यार गोल्स एंट अबश एंट अगिश लिए is very big or sky is unlimited namaste